हलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं गॉसिप टाउन और मैं हूँ आपके साथ क्रतिका मशूर आक्टर पर घरेलू हिंसा का आरोप धोखे से लिया तलाग पत्नी बोली मुझे कमरे में बंद कर देता है जी हाँ मैं बात कर रही हूँ मशूर टीवी आक्टर सिजेन खान की जोकी शोकसौटी जिंदगी के में अनुराग बासू का रोल पाकर काफी जादा फेमस हुए अब परसनल लाइफ की वज़े से ये आक्टर विवादों में आ गया है सिजेन पर उनकी पत्नी आईशा पिरानी ने घरेलू हिंसा का आरोप लगाया है उनका दावा है कि सिजेन हमेशा एब्यूजिव रहे हैं और साथी साथ वो बहुत जादा उन्हें मारते भी हैं इतना ही नहीं पत्नी का दावा है कि सिजेन हमेशा से ही गाली गलोच पर उतराते हैं वो उन्हें कमरे में लॉक करते थे यहां तक कि आईशा का कहना है कि वो और सिजेन, मुस्लिम लौग के अनुसार अभी भी शादी शुदा है, वो यूएस में रहती है, उन्होंने साजून को सिजेन के खिलाफ केस किया है, इतना ही नहीं आईशा का दावा है, सिजेन और उनकी गल्फरेंड उन्हें गंदे वॉइस मेसेज़स भेजते हैं और टॉर्चर करते हैं, आईशा ने ये मेसेज़स पुलिस को भी सेंड कर दिये हैं एक इंटर्विय के दौरान उन्होंने कहा, मेरे बच्चे मेरे संग हुई, मार्टीट के गवा है, सिजेन मुझे रूम में बंद कर देता था, काई पर दूसरी लड़कियों के साथ फ्लड करता था, और मुझे लगता है वो कैसनोवा है, वो मुझे कहता था, मैंने तुम स शादी की है, अपनी जान नहीं दी है, वो हमेशा एब्यूसिव रहता था, अगर मैं कुछ भूल जाती तो भदी बाते बोल कर मुझे टॉर्चर करता था, इतना ही नहीं, आईशा आगे कहती है, अभी भी सिजेन के साथ निकाह है, चाहे उसने धोक्य से तलाक लिया हो, मै लीगल तलाक चाहती हूँ, मैं भी मूव उन होना चाहती हूँ, आईशा यहाँ पर दावा करती हैं कि सिजेन ने उनसे यूएस का ग्रीन कार्ट पाने के लिए, शादी की थी, उन्होंने सिजेन पर जो भी पैसे खर्च किये, वो रकम आईशा को वापस चाहिए, बता दे साल सिजेन ने गल्फरेंड अफसीन संग वेडिंग प्लांस पर भी बात की थी, वो दोनों पिछले तीन सालों से इस साथ में है, मैराल इस वीडियो में फिलाल के लिए इतना ही और पुलिस पूरे मामने की जांच में जुटी है